दाल पतली कर दो बहू, तुम्हारे माता-पिता आए हैं। रात के लगभग साढ़े आठ बज चुके थे। निधि रसोई में रात का खाना बना रही थी और खाना लगभग बन भी चुका था। केवल दाल में तड़का लगाना ही बाकी था। वैसे भी आज उन्हें हल्के फुल्के दाल चावल ही बनाए थे। दोपहर में कुछ मेहमान आ गए थे, इसीलिए पनीर और छोले दोनों ही सब्जी बनी थी, तो रात में हल्का फुल्का ही ठीक रहता है। अभी निधि ये सोच रही थी कि सास ममता जी ने रसोई में प्रवेश किया, बहू शिल्पा के सास ससुर आने वाले हैं, फटाफट से खाना बना दो, कुछ बढ़िया सा बना देना, आखिर समधी आए हैं, कोई कंजूसी मत करना, ऐसा ना हो कि कल को शिल्पा को दो बातें सुननी पड़े। मैं ज़रा सोफे के कवर बदल देती हूँ। निधि के जवाब की प्रतीक्षा किए बिना ही सास ममता जी बाहर चली गईं, क्योंकि वह जानती थी कि निधि सब कुछ संभाल लेगी। पर माताजी की बात सुनते ही निधि को दस दिन पहले ही घटना याद आ गई और ना चाहते हुए भी उसका मन एक बार फिर से दुखी हो गया। दरअसल ममता जी आदत है वे अपने रिश्तेदारों का स्वागत बहुत ही अच्छे तरीके से करती, लेकिन अक्सर जब निधि के घर से कोई भी आता है तो उन्हें उचित सम्मान नहीं देती हैं। जब भी निधि के घर से कोई आता है तो ममता जी अक्सर मुंह बना लेती हैं। कभी अच्छा तोहफा ना लेने का ताना देती हैं तो कभी ताना देती हैं कि बेटी के घर यूं रोज़ रोज़ नहीं आया जाता। कभी बची हुई मिठाई उनके आगे रख देती हैं तो कोई कुछ ऐसी बात कह देती हैं कि उन्हें ठेस पहुंच जाती तो कभी कोई और ऐसी बात जो निधि को दुखी कर देती। लेकिन पिछली बार तो हद ही हो गई जब निधि के माता-पिता अचानक बिना किसी पूर्व सूचना के आ गए तो ममता जी ने दोबारा खाना ना बनवाकर दाल को पानी डालकर पतला करने का आदेश दे दिया और दोपहर की पड़ी हुई सब्जियों में छौंक लगाकर गर्म करने को कह दिया और रायते में तो खुद ही पानी डालकर चली गईं। केवल खाने पीने में ही नहीं, अक्सर वे अपनी बातों से ये बता देती कि निधि के परिवार में किसी का भी यहाँ आना उन्हें पसंद नहीं है। वहीं दूसरी तरफ अगर उनकी बेटी के ससुराल से कोई आता है तो छत्तीस तरीके के व्यंजन बनाए जाते हैं, उन्हें पूरा सम्मान दिया जाता है। आज भी जब उन्हें पता चला कि उनकी बेटी के सास ससुर आने वाले हैं तो उन्होंने निधि को बढ़िया खाना बनाने का हुक्म दे डाला। हालांकि बाकी हर तरीके से ममता जी का व्यवहार निधि के प्रति बहुत अच्छा रहता है, लेकिन ना जाने क्यों जब भी बात निधि के परिवार की आती है तो उनका व्यवहार बदल जाता है। बस यही सब सोचकर आज निधि की आंख भर आई। कहते हैं कि किसी के सब्र का इम्तिहान नहीं लेना चाहिए, लेकिन शायद ममता जी ये बात समझ नहीं पा रही थीं, इसीलिए बार बार निधि के मायके वालों को अपमान करके वे निधि को दुखी कर रही थी। लेकिन आज ना जाने कहाँ से निधि में भी हिम्मत आ गई। अपने आंसू पोंछकर वे हॉल में आ गई और सोफे के कवर बदलती हुई ममता जी से बोली, मम्मी जी, दीदी के सास ससुर कब तक आएंगे, क्योंकि खाना तो लगभग बन ही चुका है। अरे अभी तो तुझे बोल कर आई हूँ, इतना जल्दी खाना कैसे बन गया? मम्मी जी वे क्या है ना, दाल चावल तो बने ही गए हैं, दाल में पानी डालकर उसे पतला कर देती हूँ, रायते में भी पानी डाल देती हूँ और दोपहर वाली जो पनीर और छोले की सब्जी बची हुई पड़ी है ना, उसे भी थोड़ा सा फ्राई करके तड़का लगा देती हूँ और पूड़ियों का आटा तो दोपहर का बचा हुआ पड़ा ही है, तो एक्स्ट्रा खाना बनाने की कोई ज़रूरत ही नहीं। वैसे भी आप ही तो कह रही थी ना उस दिन कि समधी तो घर के ही होते हैं, वे तो अपने ही होते हैं, वे थोड़ी ना बुरा मानेंगे अगर हम उन्हें दोबारा खाना बनाएंगे तो दोपहर का खाना वेस्ट हो जाएगा ना। याद है मम्मी जी आपको उस दिन जब मेरे मम्मी पापा आए थे तब आपने यही कहा था, तो फिर आज भी ऐसा करते हैं। दीदी के सास ससुर भी तो समधी ही हैं, घर के ही हैं, अपने ही लोग हैं, वे थोड़ी ही ना बुरा मानेंगे। क्यों, सही कह रही हूँ ना मम्मी जी? को आईना दिखा रही थी और उन्हें ये एहसास करवा रही थी कि आज तक वो निधि के परिवार के साथ कितना गलत कर रही थी। शायद इसीलिए निधि कहने से इतना सब कुछ सुनने के बाद आज निधि से आंख मिलाने की उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी। लेकिन फिर भी गलती का एहसास होने पर गलती को स्वीकार ना करना ये ममता जी की फितरत नहीं थी। इसीलिए चंद ही मिनटों बाद उन्होंने चुप्पी तोड़ते हुए निधि से कहा, बेटा सबसे पहले तो आज तक जो गलत व्यवहार मैं तुम्हारे परिवार के साथ करती आई हूँ उनके लिए मुझे माफ़ कर दें और दूसरी बात, मैं तुमसे वादा करती हूँ कि जिस तरीके का व्यवहार शिल्पा के ससुराल वालों के साथ मैं करती हूँ, जिस तरह उन्हें मान सम्मान देती हूँ, वही मान सम्मान और वही अपनापन अब से मैं तुम्हारे परिवार को भी दूंगी। देर से ही सही लेकिन मुझ पर गुस्सा करके मुझे दो बात सुनाकर सही राह दिखाने के लिए thank you बेटा। दोस्तों, अक्सर ये देखा गया है कि लड़के वालों का व्यवहार लड़की वालों के प्रति अच्छा नहीं होता।
उन्हें उचित मान सम्मान नहीं दिया जाता है, जबकि जिस माता-पिता ने आपको अपने जिगर का टुकड़ा दे दिया है उनका सम्मान तो अत्यंत आवश्यक होता है, लेकिन फिर भी हमारा ये समाज ना जाने क्यों उनकी अवहेलना कर बैठता।
इस विषय पर आपके क्या विचार हैं? ये कहानी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइए और हमारे चैनल वानी वॉइस को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।